हाई फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे मोमोस विथा ट्विस्ट तो ट्विस्ट क्या है यह जानने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहें सबसे पहले हम बनाएंगे मोमोस की कवर उसके लिए मैंने एक कप मैदा लिया है स्वादनोजार नमक डाला और चाटेबल स्पून ओयल तीनों को अच्छे से मिक्स करके आटा गूंध की इसी रख देंगे साइड में और अब तयार करेंगे हमारे मोमोस की फिलिंग पैन में डालेंगे ओल, हरे मिर्श, 15-20 चॉप्ट कार्लिक और सबजी में डालेंगे हम काबेज, ग्रिटेट कारट और चॉप्ट काप्सिकम और डालेंगे स्वादनसार नमक, काले मिर्श पाउडर और एक टेबल स्पून सोया सॉस जादा ओवरकुक ने करना है तो हाई फ्लेम में 15-20 से के लिए चलाए और फिलिंग रेड़ी है और अब हम बनाएंगे अपने मोमोस उसके लिए हम आटे को 10 पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे यानिकि 10 लोई बना लेंगे और इसे पूरी के शेप में बेल लेंगे पत जादा करके और मैं आज मोमोस को गुजिया का शेप देने वाली हूं आप जैसा पसंद करते हैं उसे वैसा शेप दे सकते हैं तो यह है मोमोस रेड़ी कर लेंगे तो फ्रेंड्स अब है ट्विस्ट के बारी यहां मैंने लिया है आदा काटोरी बेसन उसमें डाला है ब्लै पड़ पाउडर यानि पिसी भी काले मिर्च और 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 पाउडर और थोड़ा थोड़ा पानी अट करके थिक बैटर बना लेंगे यह मैंने लिया है कॉन फ्लेक्स इसे हम चुरा-चुरा कर लेंगे यह देगा हमारे मोमोस को क्रिस्पी टच तो हमारा बेसन का बैटर में डालो निकालो कानलो कवंएसे कोट कर लो और इसे डीप heft कर लो अकर अचल जाये तो इसे air fryer में भी nossaùikhira कर सकते हैं इसे अठीप United कर रही हूं है लो टू मीडियम फ्लेम पे या फिर आप इसे माइक्रोवेब में भी कुप कर सकते हैं 200 डिग्रीज पे तो हमारे क्रिस्पी कुरकुडे मॉमोस बनके रेडी हैं खाने में बहुत जादा डेश्टी है अंदर से जूसी फ्लेवर है और सारे वेजटेबिल्स का उपर से है क्रंची क्रस्ट तो फ्रेंड्स आप इसे जरूर ट्राइ करें और कमेंट करके बताए कि आपको यह कैसा लगा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब और मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाई